Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो हमारी engineering है, Pharmaceutical engineering 3rd semester में, तो ये हमारी चल रही थी। आज हम इसको कई दिनों बाद रीस्टार्ट ही कर रहे हैं। तो हमारी ना इसमें देखिए थर्ड यूनिट चल रही थी, इसके अंदर है मतलब drying। तो इसमें जो हमने जो लास्ट वीडियो में जो कवर करा था ना, वो करा था हमने cover tray dryer and drum dryer। तो ये हमारे कुछ इक्विपमेंट है, बोले तो ड्रायर हैं जो कि drying प्रोसेस में यूज़ किए जाते हैं। आज जो हमारे नेक्स्ट टॉपिक है देखिए spray dryer and fluidized bed dryer, इसको हम दोनों को कवर करने वाले हैं। नेक्स्ट में हम vacuum dryer and freeze dryer को कवर करके इस drying को ख़त्म कर देंगे। तो एक्चुअली में ये देखिए हमारे यहाँ पे तीन वीडियोस में सारे कवर हो जाएंगे। हमने लास्ट वीडियो में देख लिया, आप उसको देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा प्लेलिस्ट का। एंड जो सारे नोट्स आपको Pharmacy wala app पे मिलेंगे शुरू से लेकर लास्ट तक, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की वीडियो में हम इन दोनों कवर कर लेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम इनको कवर कर देंगे, ठीक है। तो समझते हैं बहुत ही आसान तरीके की क्या है Spray dryer। यहाँ पे देखिए बात करते हैं spray dryer के बारे में। देखिए समझने के लिए देखिए बहुत ही आसान है। देखिए नेम में आ रहा है जैसे कि स्प्रे, स्प्रे का मतलब क्या होता है देखिए मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपने परफ्यूम यूज़ किए होंगे जो आते हैं, तो वो भी स्प्रे के रूप में बाहर निकाले जाते हैं। जैसे कि उसका जो पूरा कंटेंट होता है, जैसे कि इस तरीके से बोतल सी होती है, यहाँ पे पाइप है और यहाँ पे ये एक, मतलब कि बटन सा होता है, उसको हम दबाते हैं और ये फुवारे के रूप में यहाँ से छोटी-छोटी ड्रॉप यहाँ से निकलती है। तो उससे हम यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे अपनाया गया है, यानी कि इस ड्रायर में या बोले तो इस drying प्रोसेस में जो भी हमारा फीड मटेरियल है जिसको हमने ड्राई करना है, पहले उसको छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट करेंगे, बोले तो उसकी हम स्प्रे बनाएंगे। स्प्रे बनाने के बाद में हम एकदम हॉट एयर पार कराएंगे और जैसे वो हॉट एयर के कंटेक्ट में जो ड्रॉपलेट्स है वो आएंगी और वो ड्राई हो जाएंगी, है ना, एकदम इजी तरीका। तो Principle क्या हुआ देखिए सबसे पहले लिखना कैसे कि in this dryer any slurry और liquid is dried into powder form by passing hot gas. कि जो भी हमारा कंटेंट है, फीड मटेरियल है, जो भी हमारा लिक्विड है या जो भी हमारा स्लरी है, उसको हम कैसे ड्राई करेंगे, हॉट एयर को पार करा करके। और वो भी कैसे, लिखा है कि in this dryer atomizer is used to disperse the liquid और स्लरी इनटू गैस। देखिए यहाँ पे एक टर्म यूज करिए, एक मतलब डिवाइस का नाम है एटोमाइजर, जिसके लिए हमारा एटम, यानी कि आप ऐसे बोल सकते हैं एक ऐसा डिवाइस है जो कि लिक्विड को ना छोटे-छोटे एटम में मतलब कन्वर्ट कर देता है। एटम का मतलब बोले तो ड्रॉप में। जैसे कि सपोज करिए यहाँ पे ये हमारा लिक्विड भरा हुआ है, ये क्या है हमारा परफ्यूम, आप मान लीजिए यहाँ पे एक ऐसा सिस्टम ये लगा होता है जिसके हम इसको दबाते हैं, ये तुरंत इसमें प्रेशर बनता है, प्रेशर के थ्रू ये जो है क्या है छोटी-छोटी ड्रॉप बना देता है। तो यहाँ पे जो काम कर रहा है ये एटोमाइजर ही काम कर रहा है। तो ये आगे भी हम पढ़ेंगे इसी में। तो एटोमाइजर एक हम डिवाइस यूज़ करते हैं और उसकी मदद से जो भी हमारा लिक्विड है या बोले तो स्लरी है, उसको हम छोटी-छोटी ड्रॉप में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। Then क्या होगा, then these drop are dried by rapidly passing hot gas. और उसके बाद क्या होगा, यही जो ड्रॉप है हम पार, मतलब कि, ड्राई कर देंगे एक हॉट गैस को पार करा करके, ठीक है। तो यह Principle इस तरीके से लिखना है। बात करते हैं construction की। तो construction देखिए बहुत ही आसान है, जो आप डायग्राम बनाओगे ना वही चीज़ें आपने लिखनी है। डायग्राम टफ नहीं है, देखिए मैं समझाता हूँ। आप पहले ऊपर की चीज़ों को भूल जाइए, पहले जो ये इतना जो नज़र आ रहा है ये सिलेंडर टाइप सा, इसको हम बोलते हैं drying चैम्बर। एक्चुअली में drying इसी में होगी, ठीक है। और उसके बाद में ऊपर देखोगे जो रेड जो नज़र आ रहा है ये है एटोमाइजर, जैसे कि मैंने यहाँ पे थोड़े छोटे छेद से यहाँ पे बनाए हैं, यानी कि यही हमारा जो फीड मटेरियल जो पीछे से पाइप के थ्रू आएगा उसको किसमें कन्वर्ट करेगा, ड्रॉप में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारी ये स्प्रे होंगी चीज़ें इस तरीके से यहाँ से स्प्रे होंगी और पीछे से हम यहाँ से हॉट एयर पार कराएंगे, पास कराएंगे। तो यहाँ पे ये स्प्रे हो रहा है, पीछे से हॉट एयर आएगी और जितने नीचे ये गिरेगा उतनी देर में ही वो उसको सुखा देगी, है ना। क्योंकि देखिए छोटी छोटी जब ड्रॉप होंगी तो उसको हम इजीली सुखा सकते हैं ना, उसका सरफेस एरिया भी बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से काम करता है। Then यही जो हमारा कंटेंट है सारा ये पहुंचेगा साइक्लोन सेपरेटर में, यहाँ से हमारी वेपर भी वहीं पहुंचेगी। साइक्लोन सेपरेटर में जो है सेपरेशन होगा, बोले तो वेपर्स बाहर निकल जाएंगी और हमारा जो भी ड्राई प्रोडक्ट है वो कंटेंट है वो नीचे आके जमा हो जाएगा। तो कि कौन कौन सी चीज़ें आपको नजर आई यहाँ पे, सबसे पहले जो इसमें जो मतलब construction में हम लिखेंगे वो है हमारा drying चैम्बर, कि भाई इसमें एक स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील का एक ड्राई चैम्बर होता है, है ना, वो आपने यहाँ पे इस तरीके से लिखना है। सेकंड है इनलेट ऑफ हॉट एयर, कि यहाँ पे जो छत है बोले तो इसकी जो रूफ है वहाँ से हम हॉट एयर को पार कराते हैं, यहाँ पे हॉट एयर इनलेट होता है। नेक्स्ट है एटोमाइजर। एटोमाइजर मैंने काम बताई थी, एक ऐसा system which convert slurry into drop, या बोले तो लिक्विड को जो ड्रॉप में कन्वर्ट करता है, छोटी छोटी ड्रॉप में। तो यहाँ पे ये एटोमाइजर लगा होता है। एंड लास्ट में है साइक्लोन सेपरेटर की at the bottom of drying chamber cyclone separator is connected. यहाँ बॉटम में यानी कि इस तरीके से हम यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर कनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पे सेपरेशन होता है हमारा वेपर का और जो भी हमारा ड्राई प्रोडक्ट है उसका। तो यह है इसकी construction. अब बात करते हैं हम working की। देखिए working सबसे ईजी होती है। देखिए आपने ये जो सिस्टम है आप ऐसे समझे आप किसी कंपनी में है और आपने चलाना है तो आपने क्या क्या चीज़ें करनी होंगी। देखिए सबसे पहले आपका जो भी लिक्विड फीड है, जो भी मटेरियल वो आपने तैयार करना होगा, है ना, और उसको हम यहाँ से प्रोवाइड करेंगे, किसके थ्रू एंटर कराएंगे, यहाँ पे ये जो है एक पाइप लाइन जो आपने मतलब दिख रही है यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे पहुँचने के बाद में जो एटोमाइजर है ये अपना काम करना स्टार्ट करेगा। बोले तो छोटी छोटी ड्रॉप ही कन्वर्ट करेगा, ड्रॉप ही बनाएगा, और ये जो जैसे ही ड्रॉप यहाँ पे बनेंगी यहाँ से हॉट एयर पार कराई जाएगी। ये फिर रेगुलरली काम होता रहेगा, ऐसा नहीं है कि बार बार हम करेंगे, एक बार चला के यहाँ से छोड़ दिया और यहाँ से हॉट एयर पार करानी छोड़ दी, तो ये अपने आप काम होता रहेगा। तो यहाँ पे ड्रॉप बनेंगी, हॉट एयर आएगी, इसको ड्राई कर देगी, वही सारा चीज़ घूम फिर के यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर में जाके सेपरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन स्टेप में होता है। ठीक है, सबसे पहले एटोमाइजेशन ऑफ लिक्विड, कि जो भी हमारा लिक्विड फीड है जो मटेरियल है लिक्विड, उसको हमने ड्रॉप में कन्वर्ट करना है या बोले तो एटम में कन्वर्ट करना है, उसी का नाम है एटोमाइजेशन, यानी कि formation of drop, drop formation. So first of all यहाँ पे एटोमाइजर का ही काम स्टार्ट होता है, जो हम डिवाइस बोलते आए हैं कि ये जो है ड्रॉप बनाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले ड्रॉप बन जाएंगी। सेकंड स्टेप आएगी कि drying of liquid drop. जैसे यहाँ पे ड्रॉप बनेंगी, स्प्रे यहाँ से ये होगा, तुरंत हम हॉट एयर पार कराएंगे, उससे उसके बाद क्या होगा, हमारी जो भी लिक्विड ड्रॉप है वो ड्राई हो जाएंगी। तो वही बातें यहाँ पे लिख रखी हैं। नेक्स्ट पॉइंट है रिकवरी ऑफ ड्राइड प्रोडक्ट, कि ये जो ड्राइड प्रोडक्ट है ये हमारा साइक्लोन सेपरेटर में जाएगा, उसके हम रिकवरी करेंगे, बोले तो उसको हम सेपरेट आउट करेंगे। तो ये तीनों स्टेप है, सिंपल सी working, I hope आपको समझ आ ही गई होगी। ठीक है, बात करते हैं इसके एप्लीकेशन एंड uses आपने लिखने होते हैं, या बोले तो एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी लिखने होते हैं। तो एप्लीकेशन यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है ये थर्मो सेंसिटिव जो भी मटेरियल होते हैं। देखिए अभी जो हमने लास्ट वीडियो जो थी अगर आपने देखी हो, वो आपने देखा था traydryer. Traydryer में क्या था, यहाँ पे जो कंटेंट था वो हम रख देते थे, वो गर्म होता रहता था। लेकिन ऐसी हर, हर एक मटेरियल नहीं है कि वो हीट को सेंस ही करता रहे, बोल, बोल तो वो, अ, सहन करता रहे, कुछ जो है वो ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक बेस्ट एग्जाम्पल मतलब कि तरीका है ये ड्राई, अ, मतलब स्प्रे ड्राइंग का, कि यहाँ पे जो है जो भी कंटेंट है हमारा वो ज़्यादा देर हीट के कॉन्टैक्ट में नहीं रहता, वो जितनी देर ये उड़ेगा ऊपर से नीचे गिरेगा उतनी देर में ही ड्राई होकर के नीचे पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे हम हीट सेंसिटिव मटेरियल को इजीली ड्राई कर सकते हैं, जैसे कि हमारे एंटीबायोटिक, हार्मोनल प्रिपरेशन, एडिटिव्स, ये सारी चीज़ें। ठीक है, और जो हमारा मिल्क वगैरह, जो सूखा मिल्क आपने देखा होगा जो बच्चों को हम लाते हैं, टी वगैरह, कॉफ़ी वगैरह, ये जो, अ, स्पाइसेस वगैरह हैं, मसाले वगैरह, वो भी इसी के थ्रू ड्राई किए जाते हैं। इसके अलावा इंडस्ट्री में जो पेंट वगैरह होते हैं, जो कलरिंग एजेंट जो होते हैं, उनको भी हम ड्राई करते हैं। और कुछ चिकनी मिट्टी के जो मतलब सेरेमिक मटेरियल्स होते हैं, उनको भी हम इसी मेथड से ड्राई करते हैं। ठीक है, बात करते हैं एडवांटेज और इसके डिसएडवांटेज, इसको हम मेरिट और डीमेरिट भी बोलते हैं। तो एकदम रैपिड और कंटिन्यूअस प्रोसेस है, जैसे कि मैंने बोला था ना कि एक बार इसको चला दो, यहाँ से हॉट एयर पार कर दो, यहाँ से फीड मटेरियल अपने आप आता रहेगा और सारी चीज़ अपने आप होती रहेगी। तो काफ़ी फास्ट है ये, और लो लेबर कॉस्ट, यानी कि कोई ज़्यादा कॉस्ट यहाँ पे नहीं पड़ती है, एंड इजी टू यूज़ होता है, and suitable for thermosensitive material. Thermosensitive material के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Also suitable for sterile product. Sterile product कहने का मतलब है जैसे कि हमारे एंटीबायोटिक्स हुए, इंजेक्शन वगैरह हुए, कई बार उनको आप, उनके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में डिसएडवांटेज की थोड़ा बल्की एंड एक्सपेंसिव होता है, इजी टू यूज़ नहीं, सॉरी, ईजिली हर, हर कोई ऑपरेट नहीं कर सकता। देखिए यहाँ पे एटोमाइजर वगैरह का फंक्शन या बातें हर एक को नहीं पता होंगी, साइक्लोन सेपरेटर ये सारा सिस्टम कनेक्ट करना, तो हर कोई इसको यूज़ नहीं कर सकता। वैसे एकदम ईजी तरीका लग रहा है। एंड लास्ट में है लो थर्मल एफिशिएंसी। तो एक चीज़ आपने देखी कि यहाँ से जो भी हमारा स्प्रे हुआ मटेरियल नीचे आएगा तो वो कुछ मिनटों में नीचे गिर जाएगा। तो अब हर एक मटेरियल ऐसा नहीं कि वो बिल्कुल दो तीन मिनट में ही सूख जाए, तो यहाँ पे जो एफिशिएंसी है वो थर्मल एफिशिएंसी कम होती है। तो ये इसके थोड़े से डिसएडवांटेज है। बात करते हैं नेक्स्ट हमारा Fluidized bed dryer.
तो पहले तो इसके वर्ड से ही हम मतलब समझेंगे। तो इसको शॉर्ट में देखिए हम एफ वी डी बोलते हैं, एफ वी डी भी मैं यहाँ पे बोलूँगा। तो एफ वी डी जो है ये मोस्ट कॉमनली यूज़ किया जाता है Pharmaceutical कंपनीज में। तो Fluidized बेड का मतलब क्या है, देखिए हम खुद का बेड तो समझते हैं जहाँ पे हम लेटते हैं वो हमारा बेड है। तो यहाँ पे भी फ्लूडाइज्ड का भी एक ऐसा ही बेड है जहाँ पे जो भी फीडिंग मटेरियल जिसको हमने ड्राई करना है उसको हम उसी के ऊपर रखेंगे, तो उसी का नाम है Fluidized बेड। तो लिखा है कि ए परफोरेटेड, परफोरेटेड का मतलब होता है छेद वाला, जिसमें छिद्र हो, छेद वाला एक बेड होगा थ्रू विच वेट पाउडर या granules flow by passing air at high velocity. देखिए थोड़ा मैं आपको दिखाऊं, आप डायग्राम को देख के कंफ्यूज मत होना, आप बिल्कुल मत देखो ऊपर की चीज़ें, नीचे देखो ये कि ना एक ऐसा सिस्टम, एक बेड आप समझो, ठीक है, परफोरेटेड जैसे कि मैंने बोलता है इनकी छेद वाला, तो यहाँ से कुछ छेद होते हैं नीचे से, और छेद इतने छोटे होते हैं मतलब जो हमारा मटेरियल है वो गिरेगा नहीं। ये जो मोस्टली जो है ग्रेन्युलेशन में यूज़ किया जाता है, जो टैबलेट का हम ग्रेन्युलेशन करते हैं, ग्रेन्यूल्स बनाते हैं, तो यहाँ पे जो ग्रेन्यूल्स हैं, जो भी फीडिंग मटेरियल है जो हमने ड्राई करना है उसको हम फिल कर देते हैं, और नीचे से जो है जो छिद्र वाला ये जो हमारा मतलब बेड है उसके नीचे से हम एक हॉट एयर काफ़ी स्पीड में काफ़ी वेलोसिटी पे ऊपर को प्रोवाइड करते हैं। जैसे ही उनको ये हॉट एयर यहाँ से मिलेगी, हवा मिलेगी, तो ये ऊपर को उछलने लग जाएँगे, यानी कि वो हवा में ऊपर पहुँच जाएँगे, और ऊपर ये लगातार जब एयर यहाँ से आती रहेगी तो ये जो ड्राई हो जाएँगे, है ना, चारों तरफ से जब इसको एयर मिलेगी हॉट एयर, तो ये ड्राई हो जाएँगे। तो वही आपका Fluidized बेड, यानी कि एक ऐसा बेड, एक ऐसा परफोरेटेड बेड जो नीचे से जिसमें छेद होते हैं और उसमें जो है पाउडर या ग्रेन्यूल्स को हम रख देते हैं, और जब वो नीचे से हम हाई वेलोसिटी की एयर पार कराते हैं तो वो ऊपर को फ्लो होने लग जाते हैं, ऊपर वो उछलने लग जाते हैं, ठीक है। तो Fluidized बेड का मतलब समझ आया। तो अब बात करते हैं Principle। तो ये जो है वेस्ट होता है on the basis of fluidi-, fluidization. Fluidization का मतलब यही है जो मैंने अभी आपको बताया कि a process in which hot air is passed at high velocity through a perforated bed of moist solid particle. जो भी हमारे गीले सॉलिड पार्टिकल्स हैं उनके नीचे से, जो कि हमारे परफोरेटेड बेड है उनके नीचे से एक हॉट एयर पार कराई जाती है, उसकी वजह से वही जो पार्टिकल्स हैं ऊपर उछलने लग जाएँगे, ऊपर ये हवा में उड़ने लग जाएँगे, तो उसी को हम बोलते हैं फ्लूडाइजेशन। फ्लूइड मतलब एयर, आपने पढ़ा होगा ना फ्लो एंड फ्लूइड में कि एयर भी हमारे फ्लूइड ही होती है, तो यही है हमारा फ्लूडाइजेशन, तो ये उस पर ही वेस्ट होता है। And here granules lifted from bottom and suspended in air. वही बात मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे जो ग्रेन्यूल्स है वो एयर में लिफ्ट हो जाएँगे, ऊपर ये उछल जाएँगे और वहाँ पे ये सस्पेंड होकर के सूख जाएँगे, ठीक है। Principle आपको समझ आ गया। बात करते हैं construction. Construction जैसे कि अभी आपने देखी, यहाँ पे जो जो चीज़ें हैं ना, मैंने वही नेम यहाँ पे लिख रखे हैं। जैसे कि सबसे पहला Fluidized bed dryer, जो कि हमारा ये स्टील का बना होता है, यानी कि पूरा सिस्टम को ही पहले दिखा दिया कि ये जो है पूरा स्टील का, ये जो है स्टील का बना होता है, ठीक है। दूसरा है डिटेचेबल बाउल, यानी कि जो परफोरेटेड बॉटम जिसका होता है, परफोरेटेड यानी कि वही छेद वाला बॉटम जिसका होगा। बाउल कहने का मतलब है जैसे कि ये जो आप देख रहे हो ना नीचे वाली चीज़, ये अब ऐसे समझो जैसे डिग्गी होती है ना, ऐसे हम खींच लेते हैं, जैसे कि, कई बार दराज जिसको हम बोलते हैं, जो मेज के नीचे लगा होता है, उसको जो सामान है, अगर सामान रखना है तो अंदर कर दिया, निकालना है तो बाहर कर दिया। सेम इसी तरीके से यहाँ से ये होता है। तो इसको हम बाहर मशीन से निकाल लेते हैं और अपना जो भी फीडिंग मटेरियल है इसमें पलट लेते हैं या बोले तो डाल देते हैं। तो ये डिटेचेबल बाउल, डिटेचेबल का मतलब है इसको हम निकाल बढ़ा सकते हैं। तो ये सिस्टम इसमें होता है। और इसमें होते हैं फिल्टर बैग। फिल्टर बैग कहने का मतलब है, देखिए जो ये ग्रीन में मैंने आपको दिखाया है ना, ये कपड़े के फिल्टर बैग हैं। फिल्टर बैग कहने का मतलब है जैसे कि आप चक्की आटा, जो आटा वाली चक्की है उस पर गए हो तो जिसमें आटा इकट्ठा होता है ना, चक्की से तुरंत बाहर निकलते ही जो कपड़े का बना होता है वो एकदम फिल्टर बैग ही है। तो यहाँ पे कई सारे फिल्टर बैग यहाँ पे लगे होते हैं और जैसे यहाँ से एयर आती है वो फिल्टर बैग एकदम फूल जाते हैं, है ना। अगर एयर नहीं है तो वो सिकुड़ जाएंगे और एयर आते हुए एकदम फूल जाएंगे। तो ये जो मटेरियल है सारा वही ऊपर को उछलेगा और फिल्टर बैग तक वो ऊपर तक पहुँचेगा, ठीक है। तो ये अभी construction की बात करें, working में डिटेल में देखेंगे। एंड नेक्स्ट यहाँ पे फैन होता है सर्कुलेट करने के लिए एयर को, जो भी हमारी यहाँ पे एयर है जो आ रही है उसको सर्कुलेट करने के लिए और वापस से बाहर निकालने के लिए भी यहाँ पे फैन का ही यूज़ करते हैं। एंड एक और पॉइंट है fresh air inlet and heater. यहाँ पे जो है जो एयर हम प्रोवाइड करेंगे उसका एक इनलेट होता है और हीटर यहाँ पे लगे होते हैं जो कि एयर को गर्म करते हैं। अब समझते हैं construction डायग्राम से, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, इतनी चीज़ को आप बिल्कुल भूल जाओ। देखिए इधर की चीज़ को भूल जाओ, यहाँ से स्टार्ट करते हैं शुरू से। यहाँ पे हमारा इनलेट की यहाँ से हम अपनी ठंडी एयर पार कराएंगे, जो भी सुटेबल एयर होगी, ठीक है, या गैस जो भी होगी हमारी, मतलब कि वो इनर्ट होनी चाहिए, वो रिएक्शन नहीं करनी चाहिए। यहाँ से पार करेंगे, यहाँ पे आपको मिलेंगे हीटर। ये जो रेड रेड है हीटर है, जो कि जो ठंडी जो गैस आ रही है वो यहाँ पे हीट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद नीचे से हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा वही है डिटेचेबल बाउल जिसके नीचे से छेद हुए पड़े हैं। जो मटेरियल है, जो भी फीडिंग मटेरियल हम इसी में भर देंगे। यहाँ पे जो मटेरियल रखा होगा और नीचे से जब हाई वेलोसिटी, देखिए एक टर्म याद रखनी है, high velocity and high pressure से यहाँ पे हमारी यही गर्म गैस यहाँ से आ रही है। अब जैसे ये आएगी तो ये जो ग्रेन्यूल्स हैं, एक्चुअली में ग्रेन्यूल्स होते हैं जिनसे हमारी टैबलेट बनेगी, तो ये जो ग्रेन्यूल्स होते हैं ये उछलने लगते हैं। यहाँ पे ये जो है जो हमारे फिल्टर बैग है यहाँ तक ये पहुँचने लग जाते हैं, ठीक है। इनके बारे में मैंने बोला था फिल्टर बैग होते हैं जो आपने आटे वाली चक्की पे देखे होंगे। तो ये जब ऊपर उछलने लग जाते हैं तो हम टाइम सेट कर देते हैं, या तो जितने भी टाइम में वो चीज़ ड्राई हो जाएगी वो हम रेगुलर यहाँ से सारी चीज़ें प्रोवाइड करते रहते हैं, हॉट एयर वगैरह, एंड उसके बाद इसको बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद इसको हम बाहर खींच लेंगे, जो हमारा सामान जो ड्राई हुआ है उसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो इस तरीके से काम करता है। बाकी जो ये जो एयर यहाँ से आ रही है इनलेट होकर के, ये जो है फैन इसको वापस भी खींचता है, जिसके मैंने एरो करके दिखा रखा है कि गैस यहाँ से मतलब वापस भी निकलती है फैन के थ्रू, और ये यहाँ पे आउटलेट है। तो आपको समझ आ गया। तो यही इसकी working है जो मैंने आपको बोली है, लेकिन लिख करके दोबारा बतानी होगी। तो इसके लिखा है कि first of all all material is loaded in detachable bowl. सबसे पहले ये जो हमारा जो बाउल है, ये बोले तो जिसको हम बाहर निकाल के पहले इसी में कंटेंट को अपना जो भी ड्राई करना है उसको हम भर देंगे। सेकंड स्टेप की यहाँ से हम फ्रेश एयर प्रोवाइड करेंगे जो कि हीटर के थ्रू यहाँ पे हीट हो जाएगी। यहाँ से हम इनलेट के थ्रू फ्रेश एयर प्रोवाइड करेंगे जो कि हीट हो जाएगी और जो कि हाई वेलोसिटी में पहुँचेगी इसी मटेरियल पे जो कि हमने ड्राई करना है। ठीक है, थर्ड स्टेप आएगी कि then particle suspended and reach in air, so here dry takes place, drying takes place. उसके बाद में यही जो जब एयर मिलेगी इसको, तो ये जो सारे मटेरियल हैं, जो भी ग्रेन्यूल्स हैं, वो हवा में ऊपर ही उछल जाएँगे, ऊपर ही ऊपर रहेंगे, चारों तरफ से इसको हीट मिलेगी, है ना, चारों तरफ से मिलेगी तो और ये जल्दी से ड्राई हो जाएँगे। तो ये जो है यहीं फिल्टर बैग तक पहुंच जाएँगे। एंड लिख रखा है कि यहाँ पे fan also rotated for circulating air, fan यहाँ पे घूमता रहता है। And at last for optimum time, at after optimum time, कुछ ऑप्टिमम टाइम के बाद जितना हमने टाइम इसको चलाना है उस टाइम के बाद में जो हमारे पार्टिकल्स हैं वो ड्राई हो जाएँगे और वो जो है एक्यूमुलेट हो जाएँगे किसमें, जैसे ही हम यहाँ से हॉट एयर को बंद करेंगे तो क्या होगा, वो जो ऊपर उड़ रहे थे पार्टिकल नीचे गिर जाएँगे, नीचे वही डिटेचेबल बाउल में ही इकट्ठा होंगे और इसको हम बाहर निकालेंगे। और इससे पहले भी कि ये जो हमारा जो फिल्टर बैग है ना, उसमें भी कुछ छोटे-छोटे पार्टिकल उसमें क्या है, मतलब कि चिपक जाएँगे या बोले तो उसके अंदर भी रह जाएँगे, तो इसको भी हम झाड़ लेते हैं, बोले तो शेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है कि here some fine particles trapped in filter bag, so filter bag also shaked. ठीक है, बात करते हैं एप्लीकेशन। तो पहला पॉइंट है कि in drying of tablet granules, जो आपके ग्रेन्यूल्स होते हैं, छोटे-छोटे ग्रेन्यूल्स जो बने होते हैं उन्हीं को मिला करके हमारी टैबलेट बनती है, तो उनके ड्राइंग में। एंड इसकी एक मॉडिफाइड फॉर्म भी होती है एफबीडी की, यानी कि मॉडिफाइड वर्जन, जिसमें कोटिंग भी की जाती है, तो यहाँ पे भी इसका यूज़ होता है। एंड जो भी हमारे मटेरियल्स जो क्लिनिकल प्रोडक्ट्स हैं, मतलब तो फार्मास्यूटिकल्स में जो यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि हमारा चाहे कैप्सूल के ग्रेन्यूल्स हुए, पैलेट्स वगैरह हुए, उनको भी हम इसके थ्रू ड्राई करते हैं। ठीक है, बात करते हैं एडवांटेज। तो एकदम फास्ट प्रोसेस है, है ना। आप यहाँ पे, यहाँ पे काफ़ी इकट्ठा सामान यहाँ पे फिल करके और इसको ईजिली ड्राई कर सकते हैं। एंड हाई थर्मल एफिशिएंसी, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हम हीट प्रोवाइड कर सकते हैं। ये आल्सो सुटेबल होता है थर्मल लाइलेबल या तो थर्मल सेंसिटिव सब्सटेंस के लिए, बिकॉज ये हमारे हाथ में होता है कब मशीन को बंद करना है कब नहीं करना है, है ना। आप देख रहे हैं कि अगर आप एंटीबायोटिक को यहाँ पे ड्राई कर रहे हैं तो थोड़ा कम टाइम देंगे। ठीक है, लास्ट में है अवेलेबल इन डिफरेंट कैपेसिटीज़, अलग अलग कैपेसिटीज़ में अवेलेबल होता है। And easy to handle and reduce labour cost, ज़्यादा भी लेबर कॉस्ट नहीं होती, हर कोई इसको चला भी सकता है। लास्ट में है इसके डिसएडवांटेज, जो कि पहला पॉइंट है एट्रिशन। एट्रिशन आपने पढ़ा होगा, एट्रिशन का मतलब होता है ब्रेकडाउन। जैसे कि सपोज करिए यहाँ से पार्टिकल्स ऊपर ये हवा में उड़ेंगे तो वो आपस में टकराएँगे भी, जब वो टकराएँगे तो वो आप में टकरा करके टूटेंगे, ब्रेकडाउन उनका होगा। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है।
दूसरा कि हाई प्रेशर या हाई वेलोसिटी जो होती है इसके लिए सबसे ज़्यादा रिक्वायर होती है, जिसकी वजह से एनर्जी सबसे ज़्यादा चाहिए होती है। जब भी तो हम यहाँ पे हॉट एयर अगर प्रोवाइड करेंगे हाई प्रेशर में तो कुछ ना कुछ तो एनर्जी यहाँ पे हमारी कंज्यूम ही हो रही होगी, तो वो ज़्यादा लगती है। एंड लास्ट में है non uniform quality of certain product. ये हर एक प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है ना वो एक जैसी नहीं होती, कोई ज़्यादा सूख जाता है, कोई कम सूखता है, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आई होप आपको समझ आ गए होंगे, हमने जो दोनों ड्रायर है यानी कि spray dryer and fluidized bed dryer को कवर कर लिया है। तो आई होप यही था, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, इसको हम कवर ही कर लेंगे ड्राइंग को vacuum dryer and freeze dryer के बाद में। तो मिलते हैं उसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.